पिछले एपिसोड में आपने देखा कि जंका और कुशल की फाइट चल रही थी मेहुल और रिया ने मिलके धमाका सिंग को चेल में बन कर दिया था धमाका सिंग जील से भागने की काफी कोशिश कर रहा था वो चेल का ताला तोड़ने के लिए कोड दूर रहा था तभी उसका ध्यान पास वाली दिवार पे पड़ा दिवार पे कुछ लिखा हुआ था क्या ये कोड हो सकता है चेल को तोड़ने का धमाका सिंग सोच में बढ़ जाता है क्या आप सोच के बता सकते हैं कोशिशन मात की जगर क्या आएगा आपकान से कमेंट कीचे दमाका सिंग समझ जाता है कि कोशिशन मात की जगर 3 आएगा पहला अलफबेट है और सेके नमबर है उसकी पोजिशन का जैसे दी 4 नमबर पे आता है दमाका सिंग ने कलती से गलप नमबर प्रेस कर दिया तो साइरन बजने लगा और पुलिस ने आके दमाका सिंग को भागने से रोक लिया पुलिस ने उसे उठा के दुसरे जेल में डाल दिया ये जेल का कोड खोलना कैसे दमाका सिंग को समझ में नहीं आ रहा था दिवार पे कुछ पिचार बने हुए थे क्या हो सकता है कोरी ये जेश सिर्व भागने का क्या आप सोच के बता सकते हैं। आपका अंसर कमेंड कीचे चलिए. इसका अंसर देखे रहे हैं दिवार पे कुछ पिच्चर बने हुए है और वही चीसे जीन में भी रखे हुई है, जैसे पहला bucket बना हुआ है, और अंदर एक bucket रखे हुई है, फिर spoon बनि रखे हुई है, तो अंदर दो स्पून रखे हुई है, विवार पर एक flower pot भी बना हुआ है और अंदर दो फ्लावड दौर्टर के उड़ है, तो मतलब कोड हो जाएगा 1,2,2 धमाका सिंग समझ जाता है, और इस बार बने ध्यान से कोड प्रेस करता है जेल का लॉक खोल जाता है, और धमाका सिंग जेल से भाग जाता है मेहुल दमाका सिंग का पीछा करता है और उसका पहुत चारता है मेहुल और दमाका सिंग के बीच पहली की जंग शुरू हो जाती है दमाका सिंग बताओ मेहुल मुझे आपल चाहिए लेकिन कैरेट नहीं ओरेंज चाहिए लेकिन पटेटो नहीं बनाना चाहिए लेकिन अनियन नहीं तो बताओ मुझे क्या चाहिए मेहुल थोड़ा सोचता है और पोठाक से इसका जवाब दे देता है क्या आप सोच के बता सकते हैं तमाका सिंग को क्या चाहिए आपका अंसर कमेंट केज़े चलिए इसका अंसर देता है आपल, औरेज़, और बनाना फ्रूट से और क्यारेट, पटेटो और अनियन वेजिटेबल से मतलब दमाका सिंग को फ्रूट चाहिए मेहुल इसका अंसर दे देता है और दमाका सिंग पे पहली का वार करता है बताओ दमाका सिंग मुझे मुंबई जाना है, लेकिन नाकपूर नहीं भोपाल जाना है, लेकिन इंदौर नहीं लखनाओ जाना है, लेकिन आग्रा नहीं परताओ मुझे कहा जाना है तमाका सिंग पुरा सोचता है और इसका जवाब दे देता है क्या आप बता सकते हैं मेहुल को कहा जाना है आपका अंसर कमेंट कीजिए चलिए इसका अंसर देखते हैं मुंबई, भोपा, लखनाउ ये तिरों कापिटल सिटीज है मतलब मेहुल को कापिटल सिटी में जाना है तमाका सिंस का अंसर देता है और मेहुल पे एक और पहली का वार करता है बताओ मेहुल मुझे श्रीलंगा जाना है लेकिन नेपाल नहीं औस्ट्रेलिया जाना है लेकिन फ्रांस नहीं यूजिलेंड जाना है लेकिन सिंसर लेंड नहीं बताओ मुझे कहा जाना है मेहूर ये पहली सुनके सोच में पड़ जाता है क्या होगा इसका जवाब किया, आप बता सकते है इसका जवाब क्या होगा आपका अंसर कमेट किजे चल ये इसका अंसर देखता है शेलंका, औस्ट्रियो और न्यूजिलेंड तीनो आइलेंड जेंड और नेपाल, प्रांस और स्रिजलेंड आइलेंड नहीं है मतलब धमाका सिंग को आइलेंड पे जा रहा है मेहूल इसका जवाब नहीं दे पाता तो तीर मेहूल को फ्रीज कर देता है और धमाका सिंग वहां से भाद जाता है कुगो की अड़े की तरफ धमाका सिंग कुगो के अड़े तक पहुच जाता है अड़े के अंदर जाने के लिए उसको कोट समझना होगा धमाका सिंग वहां खड़े हो के ध्यान से देखने लगता है Security बोलता है 4 तो आदमी बोलता है D तो Security उसे अंदर जाने देता है Security बोलता है 5 तो आदमी बोलता है D तो Security उसे भी अंदर जाने देता है Security बोलता है 3 तो आदमी बोलता है E Security उसे भी अंदर जाने देता है फिर धमाका सिंग आगे जाता है तो security बोलता है 6 तो अब आप बताए धमाका सिंग क्या बोलेगा आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेट केज़े चलिए देखते हैं आगे क्या हुआ धमाका सिंग बोलता है C तो security उसे अंदर जाने देता है धमाका सिंग पहली solve करता है तो दुनिया में कहीं धमाका होता है चलिए देखते हैं C कैसे आया 4 का D हुआ 4 में 4 letters है तो A1 हुआ, B2 हुआ, C3 हुआ, D4 हुआ तो 4 letters का 4 मतला 4 का हो जाएगा D वैसे ही 3 में 5 letters है तो 5 नमबर पे आता है E तो 3 का E हो जाएगा तो जब security ने 6 बोला तो उसमें 3 letters आते हैं इसलिए धमाका सिंग ने C बोला धमाका सिंग अड़े के अंदर पहुँच जाता है और वहां रिया खजाने के तलाश में लग जाती है उसे पता चलता है यह एक नक्षा है जिसकी मदद से वो खजारे तक बहुँच सकती है लेकिन नक्षे के 10 तुकड़े हो गए है तो रिया को सबसे पहले वो नक्षे के तुकड़े धूमने पड़ेंगे रिया निकल पड़ती है नक्षे की तलाश में अगले वेस्दे से शुरू हो रहा है विया और खजाने का नक्षा और वहां कुशल और जग्वा के पिछ पहली जंग शुरू है कुशल ने जग्वा से एक पहली पूछा था रोहन बस लेके घर से निकला बस के पहले स्टॉप पे चार लोग चड़े बस के दूसरे स्टॉप पे तीन लोग चड़े और दो लोग उतर गए बस के तीसरे स्टॉप पे चार लोग चड़े और पाच लोग उतर गए बस के चौथे स्टॉप पे एक चड़ा तो बताओ बस में अबे कितने लोग हैं आपको क्या लगता है बस में कितने लोग होंगे आपका अंसर कमेंट कीज़ें जगह उसका अंसर दीर रेता है शिक्स पहले स्टॉप फेर चार लोग चड़ें दूसरे पे तीन चड़े और दो उतर गए तो तोटल हो गए पाँच पैसेंजर तीसरे पे चार चड़े और पाँच उतर गए तो तोटल हो गए बस में चार पैसेंजर पाँच पैसेंजर तो अब बस में तोटल लोग हो गए पाँच पैसेंजर प्राइवर तो तोटल छेलो उससे तुड़ा जग़ा पर एक और पहली का वार करता है बताओ जग़ा इस पिच्चर में अगर मैं बॉल को छोड़ दू तो कौन-कौन मरेगा आपको क्या लगता है कौन-कौन मरेगा आप का अंसर कमेंट पीजिए चाहिए इसका अंसर देखते हैं अगर मैं बॉल को छोड़ता हूँ तो धमाका सिंग, घोको और जग़ा तीनों मर चाहेंगे लेकिन जग़ा ने बोला सिर्फ धमाका सिंग और घोको तो ठीर ने जग़ा को लेके एक अंधिरी गुपा में ले जाके कैट कर दिया और कुषल मुंबई की तरफ आगे बढ़ने लगा ये खबर गोको और धमाका सिंग कर बहुत चाहती है जग़ा एक अंधिरी कुपा में बंद हो गया है तो गोगो कुषल से लड़ने के लिए धमाका सिंग को भेजते पर है जग्का अंधिरी कुपाओं में कैद हो गया है या निकल पड़िये खजाने की तलाश में और पोने वाला है तमाका सिंग और कुषर के बीच एक और मुकाबला क्या होगा अगे देखते हैं अगले वीडियो में कुषर पहली का सीजन वन देखने के यह यहां के खीजर और पिछले एपिसोड यहां पर देखते हैं